नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं कि pm Kisan Samman Nidhi Yojana जो कि सालाना छः हज़ार रुपया मिलता है, तो दोस्तों उसमें केवाईसी का डेट यहां पे एक्सपायरी हो गया है, यानी कि ख़त्म हो चुका है, जो कि दोस्तों इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक ही था। दोस्तों इसमें बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारा केवाईसी हुआ है या तो नहीं, कैसे चेक करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कैप्चर कोड में या तो दोस्तों रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने में। इस वीडियो में मैं आपको इजी तरीका बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आप चेक कर सकते हो कि आपका ई केवाईसी सक्सेस हुआ है या तो नहीं। इस वीडियो में सब कुछ बताऊँगा, तो इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को जरूर क्लिक करना। ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसको क्लिक करके घंटी के आइकन को जरूर से ज़रूर क्लिक कर देना। अब दोस्तों सबसे पहले आपको पीएम किसान के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। जैसे यहाँ पे देखते हो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। जैसे दोस्तों आओगे तो यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो ई केवाईसी का लास्ट डेट इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस तक ही था। अब दोस्तों ई केवाईसी चेक करने के लिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है। सबसे पहले आपको पूरा स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन ही आ जाएगा ई केवाईसी, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है। ई केवाईसी वाला बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। चलिए मैं दोबारा से यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। ई केवाईसी आपको डायरेक्टली लिंक मैं आपको दे दूंगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे अपना आधार नंबर को डाल देना है। जैसे दोस्तों आधार नंबर को डालना है उसके बाद आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले चलिए आधार नंबर डाल लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैं आधार नंबर डाल दिया। उसके बाद आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे जैसा ही क्लिक करोगे तो दोस्तों अगर आपका ई केवाईसी हो गया होगा कंफर्म, यानी कि सक्सेस हो गया, तो यहाँ पे देख सकते हो e KYC is already done लिखाएगा। अगर दोस्तों आपका e KYC is already done इस टाइप से नहीं दिखाता है, अगर दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे यानी कि अपना आधार नंबर डालोगे उसके बाद दोस्तों आपको अगला ओटीपी आएगा, तो आप समझ जाना कि आपका ई केवाईसी नहीं हुआ है। अगर दोस्तों आपका इस टाइप से e KYC is done लिखाएगा तो आप समझ जाना कि आपका ई केवाईसी हो गया है। आपको यहाँ वहाँ घूमने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको हर किस्त की अगले किस्त की पैसा मिल जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से आप अपना ईजी तरीके से यहाँ पे pm Kisan Samman Nidhi Yojana का ई केवाईसी चेक कर सकते हो। I hope दोस्तों अगर मेरे द्वारा बताया गया थोड़े से वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का आइकन को जरूर क्लिक करना और कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर कमेंट करना।